हेलो दोस्तों, आज हम इस वीडियो में naseeb नाम से बने उन दो फिल्मों की बातें करेंगे जो आपने ज़रूर देखी होंगी। चलिए जानते हैं इन फिल्मों के बारे में, कौन सी फिल्म हुई थी हिट और कौन सी गई थी पिट। naseeb फिल्म साल 1981 में आई एक रोमांटिक ड्रामा हिंदी फिल्म थी। इस फिल्म का निर्देशन मनमोहन देसाई ने किया था। naseeb फिल्म में amitabhbachchan, Shatrughan Sinha, rishikapoor, hemamalini, Reena Roy, प्राण, शक्ति कपूर, प्रेम चोपड़ा, कादर खान, amjadkhan और अमरीश पुरी जैसे दिग्गज कलाकार नजर आए थे। naseeb फिल्म bollywood की पहली फिल्म थी जिसके ट्रेलर को फिल्म के रिलीज होने से पहले दूरदर्शन पर दिखाया गया था। इस फिल्म के निर्देशक मनमोहन देसाई naseeb फिल्म में भी अमर अकबर एंथनी फिल्म जो साल 1977 में आई थी उसी के स्टार कास्ट को लेना चाहते थे, लेकिन vinodkhanna ने इस फिल्म में काम करने से मना कर दिया था। फिर vinodkhanna की जगह शत्रुघ्न सिन्हा को naseeb फिल्म में लिया गया था। ये फिल्म amitabhbachchan और शत्रुघ्न सिन्हा की साथ में आखिरी फिल्म थी। इससे पहले दोनों ने शान, रास्ते का पत्थर, दोस्ताना, काला पत्थर, परवाना और बॉम्बे टू गोवा जैसी फिल्मों में काम किया था। amitabhbachchan और शत्रुघ्न सिन्हा ने इस फिल्म की शूटिंग और शान फिल्म की शूटिंग एक साथ में की थी। रीना रॉय से पहले जूली का रोल परवीन बाबी को ऑफर हुआ था, लेकिन परवीन बाबी ने इस फिल्म में काम करने से मना कर दिया था। naseeb फिल्म Box office पर सुपरहिट साबित हुई थी और naseeb फिल्म का बजट 3 करोड़ रुपए था और इस फिल्म ने Box office पर वर्ल्ड वाइड 11 करोड़ रुपए की ज़बरदस्त कमाई की थी, जो साल 1981 की दूसरी सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली फिल्म बनी थी। तो दूसरी naseeb फिल्म साल 1998 में आई थी। यह film romantic comedy drama Hindi film थी। इस फिल्म का निर्देशन कीर्ति कुमार ने किया था और इस फिल्म में govinda, ममता कुलकर्णी, राहुल रॉय, शक्ति कपूर और कादर खान जैसे दिग्गज कलाकार नजर आए थे। ये फिल्म पहले साल 1996 में रिलीज होने वाली थी, लेकिन कुछ कारणों से यह फिल्म 2 साल डिले होने के बाद 1998 में रिलीज हुई थी। कादर खान govinda की इस naseeb फिल्म के अलावा साल 1981 में आई amitabhbachchan की naseeb फिल्म में भी नजर आए थे। ये फिल्म govinda और ममता कुलकर्णी की साथ में तीसरी फिल्म थी। इससे पहले दोनों ने किस्मत और आंदोलन फिल्म में भी काम किया था। यह naseeb फिल्म Box office पर डिजास्टर साबित हुई थी और इस फिल्म का बजट 2 करोड़ 75 लाख रुपए था और यह फिल्म Box office पर वर्ल्ड वाइड 2 करोड़ 64 लाख रुपए ही कमा पाई थी। ये फिल्म साल 1998 की एक बड़ी फ्लॉप साबित हुई थी। तो दोस्तों, ये थी एक ही नाम से बनी दो फिल्में। इनमें से कौन सी मूवी आपको ज़्यादा पसंद आई थी ज़रूर बताइएगा। अगर आपको ये वीडियो और जानकारी पसंद आए तो प्लीज़ आपके अपने इस Filmy Parichay चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए दोस्तों। तो चलिए मिलते हैं ऐसे ही इंटरेस्टिंग एक और नए वीडियो के साथ। टिल then आप सभी स्वस्थ रहिए और खुश रहिए।